लेकिन अगर खड़े हो गए जैसे हमारे खजूरी खासके लोग खड़े हो गए थे वहां से आएं साती ये पांच दिन पहले खड़े हो गए प्रशान दूशन के साथ आए एक पप्याजी चंसुरुवाई में पांच दिन में MLA दोड़ा दोड़ा आया जी मैं बंद लेते कि क्या हुआ वहाँ पे जुटा वाइदा किया है लेकिन कमसे कम पांच दिन में MLA हिल गया कुर्शी हिल गई नेता जी कि जिस दिन कुर्सी हिले इसी दिन काम करते हैं कुर्सी हिल गई अगर हम सब इकठा होके करेंगे खड़े होंगे संघर्ष करेंगे तो बड़ी बड़ी कुर्सिया हिल जाएंगी और आप देखना कैसे रातो रात काम होते हैं यह हमने तीसरी जंग सुनवाई की है ग्यारा जगें से लोग लाइन लगा के खड़े हुएं कि जी हमारे यहां पे भी आओ को रोज खबर आती है चार फोन ओर आ जाते हैं जी आपने हमारे हमारे यहां पे कोई ध्यान ने दी हमारे भी बड़ी समझ जाए और मैं आपको बताना चाहता हूँ पूरे दिल्ली में अब एक जनाम दोलन की शुरुआत होने वाली है जिस तरह से हमारी बेहने यहां आई है अलग अलग जगे से आएंगी करावलनगर की बेहन आएगी नवादा की बेहन आएगी हर तरफ से बेहने आ रहे हैं हमारे पुराडी के साथ ही आ रहे थे वो बता रहे थे क्या स्थिती है जारों तरफ से दिल्ली में बेहने आएगी और बेहने और माताएं आके इन ठेकों के खिलाफ कड़ी होंगी और मैं आपको बताता हूँ बेहन जिस दिन आप इस पे खड़े होंगे किसी की हिम्मत नहीं स्वराज अभियान अपनी पूरी ताकत के साथ आप सब के पूरी तरह साथ रहेगा एक कदम पीछे नहीं लेगा आज मंच पे एक और आत्मी ने भी आना था बिवार हो गए नहीं आ सके प्रशांद बूशन का नाम सुनाए जी आपने प्रशांद बूशन का नाम सुनाए इस देश के सबसे बड़े वकीलों में से एक बड़े वकील क्या करते हैं जी एक घंटे के लिए सुप्रीम कोर्ट में खड़े होने का पांच लाक रुपया मांगते हैं प्रशांद बुशन है जो कहता है एक पैसा नहीं लूँगा फिर्फ सचाई का मुकदमा लड़ूगा और किसी का मुकदमा नहीं लड़ूगा आज बिमार हैं यहां पे नहीं आ सके पिछली दोनों बार प्रशांद जी रहे थे आप गेंजी डरना नहीं इस देश का सबसे बड़ा वकील आपके साथ खड़ा है जरूएत हो तो सुप्रीम कोड तक जाएगा इन जूटे लोगों को और इस जूट की कमाई करने वालों को सबक सिखाएगा तो बस हम सब लोगों को मिलके एक संकल्प लेना है एक प्रस्ताव मैं आपके सामने पढ़के सुनाता हूँ अगर ये प्रस्ताव आप सब को ठीक लगे तो सब इस पे हाँ करना जी लेकिन सिरफ हाँ करके घर पे नहीं जाना है संकल्प लेना है लडाई करनी है और मैं बताता हूँ आज सुथी जो बन गई है जो हमारे को करावल नगर से आज दिख गई है ये सरकार हिलीवी है इस सवाल पे हिलीवी इसलिए नहीं है कि दिली के लोगों की शरम है ये भी बता दूँ गई हिलीवी इसलिए कि पंजाब की वोट का डर है सरकार गई है दिली के लोग तो लूप जाए गोई फरक मी परता तुमका वोट आगया चार साल बात देखेंगे लेकिन पंजाब के वोट का डर है अगर मौका है तो अभी है अभी अगर आप करेंगे तो जैसे सरकार इलेक्शन से दो महीना पहले हर कुछ काम करने को तयार हो जाती है ये सरकार आज इसी मूर में है इलेक्शन दिल्ली का नहीं है पंजाब का इलेक्शन है वहाँ ज्यादा बड़ा मेवा है वहाँ की लडाई है आज अगर दिल्ली में कहीं भी किसी भी महले में लोग खड़े हो गए इस सरकार के पास कोई रास्ता नहीं होगा इसे आपके सामने जुकना पड़ेगा और शराज अभियान आपके साथ रहेगा तो बस ये प्रस्ताव मैं को पड़के सुना देता हूँ उक्तम नगर जन्सुनवाई में पास किया गया प्रस्ताव हम उक्तम नगर विधान सभा के नवादा के स्थानिये लोग आज दिनांग 28-28 अगस्त को इस जन्सुनवाई में स्थित जन्सुनवाई में नवादा मेट्रो स्टेशन के नीचे स्थित शराब के ठेके को बंद करने का तस्ताव करते हैं आज की यह सभा यह निवने लेती है कि इस ठेके को यहां से हटाया जाए ठेके को बंद करने के लिए दिल्ली सरकार को हम 11 सितंबर तक का अल्टिमेटम देते हैं 11 सितंबर दो अफ़ते दे दिया बहुत टाइम दे दिया आपने दो अफ़ते में तो सरकार फाइल कहां की कहां कर सकती है दो अफ़ते का टाइम दे रहे 11 सितंबर तक अल्टिमेटम देते हैं और यहाँ बैठ जाएंगे, भिलेंगे नहीं, जब तक ठेका बंग नहीं होता, तो याद रखिएगा, 11 सितंबर, तो यह प्रस्ताव मंजूर है जी, सब लोग आद खड़ा करके बोलेंगे, जिनें मंजूर है, बैंजी मंजूर है प्रस्ताव, सब को इदर लोगों को मंजूर है, तो बस मिलके मेरे साथ बोलिएगा, बैं कहूंगा लड़ेंगे, और आप लोग क्या कहेंगे, जीतेंगे, लड़के जीतेंगे हम लोग, लडेंगे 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 भारत मतागी इंकलाव बहुत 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 देने बाद झाल झाल